आप तो सब कुछ हार गे सम्राट अब कहा के सम्राट मावाश्री अब क्या लगाओगे प्री युधिश्थेरे अब मैं अपने प्रीये नुच नकुल को दाओ पे लगाता हूँ अब क्या चाहिए प्रीये दुर्योधिन मुझे नौ क्यावा शक्ता है नौ अब मैं अपने प्रीये सेदेव को दाओ पे लगाता हूँ सेदेव चेव दा सेदेव अर्चुन वीर अर्चुन की आठ्थ मैं अपने भाई भीम को दाओ पर लगाता हूँ भाणजे पलवान भीम पार भार हाई अब महाराज, अब मैं अपने आपको दाओ पे लगता हूँ, ये पासा मुझे चाहिए मामा शरी, आवश्य भांजे, अब मुझे नौ की आवश्यक्ता है, लो, भांजे, भांजे लो, अब तो ये दियूत समाप्त करना ही पड़ेगा, क्योंकि आप दाओ पर लगाने के लिए मेरे पास कुछ नहीं, है कैसे नहीं महाराज, वो अभी मानी, वो उम्रिग नयनी द्रौपदी जो है आपके पास, महाराज इस सभा में आपकी पुत्रवदू का नाम इस अनादर से आपके लिए गया, और आप ये सुनकर भी चुप रह गए, भ्रादा श्री, लगाते हैं द्रौपदी को दाओ पर, हाँ, मामो श्री, मुझे नौ क्या वश्रक्ता है, नौ, नौ, द्रौपदी आज से मेरी दासी है युद्रिष्टर, और मुझे हार जाने वाले उस पहले अपने आपको हा रहा था, ये मुझे, हाँ, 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 हे राजन, कुलगुरु होने के नाते ये कहना मेरा कर्तव्य है, क जदी मैं हा रहा हुता तो यही स्वरन शब्द आपको कभी याद नहीं आते यह तो वही बात हुई कि जिस थाली में खाया उसी में छेद किया बैठ जाए कुलगुरू मैंने कहा बैठ जाओ जब बास का अंत होने वाला होता है महराज तो उसमें फ़ल आ जाती है दुर्योधन भी हस्तनापुर की राजनीती का एक फ़ल है महराज फिर भी यदि आप सोच सकते हैं तो सोचिए द्रवपदी कुलवधू है उसका अपान कुल का अपान है पितामा द्रवपदी अब कुलवधू नहीं है आज से वो मेरी दासी है दासी और वो भवन में दूसरी दासीयों के साथ रहेगी और उनहीं के प्रकार कामकाज करेगी मेरी निष्ठ हस्तना पुर्राजसंगासन के प्रति है महराज दुर्योधन के हटों के प्रति नहीं है और उस सिंगासन पर मेरे ही पिताश्री विराजमान हैं ताद स्थिरी मैं ताश शीर से सहमादू पिता शीरी, भावी शीरी का प्मान, सारे भरत्वज का प्मान है, विकर्ण! मैं तुम से मान सम्मान के विशय में कुछ नहीं सुनना चाहता, बैठ जाओ! और मुझे अपने दासों के सर पर ये मुकुट अच्छे नहीं लग रहे, अपने अपने ये मुकुट उतार कर मेरे चरणों में रख दो, रख दो! उतारो ये मुकुट और रख दो मेरे चरणों में! योराज की जय हो! तू अकेला क्यों आया है? योराज, बहुरानी महाराज युदिष्ठी से एक प्रस्त का उत्तार जाने बिना नहीं आएंगी! एक मामुली से दास को महाराज कहकर यहाँ पर उपस्तित राजाओं महाराजाओं का अप्मान करता है! क्या कहा उस दासी ने? योराज, वो यह जाना चाहती हैं, अहाराज पहले अपने आपको हारे थे या उन्हें? उस पांच पतियों वाली से जाकर कहो कि वो यहाँ आकर अपना प्रश्न करें, जाओ! जो हागे है इत्वु राज, जो हागे है है, जो हागे हैं… क्या उत्तर लाइए मेरी प्रश्न का? महाराज तो चुप रहे बहुरानी, पर यो राज ने कहा, आप सोई महापधार कर, महाराज से प्रेश्न कर लें तो मेरे लिए एक कश्ट और उठाओ, वहाँ जाओ और उनसे कहो, कि द्रौपदी केवल अपने बड़ों के आदेश का पालन करेगी यदि पीता महा, यही चाहते हो, कि कुरू राज खराने की लाज दियूद्ग्रे में आए, तो मैं अवश्र चलूगी यदि जेश्ट पिता श्रीक की याज्या हो, तो मैं इस आज्या का पालन करूगी यदि काका श्रीक इसे उचित जानते हो, कि मैं वहाँ आओं, तो मैं वहाँ वश्र आओंगी परन्तु यदि ये लोग ये नहीं चाहते, तो मैं वहाँ नहीं चलूगी यो राज मुझे फिर लौटाएंगे बहुरानी तो क्या तुम अपनी बहुरानी के लिए इतना कश्ट भी नहीं उठा सकते जो आज्या जो आज्या बहुरानी वो होती कौन है जैश कुरूव से कुछ पूछने वाली, उसे मैंने जीता है और उसे मेरा अदेश मानते हुए यहाँ आना ही पड़ेगा भगवान के लिए इस द्यूत कड़ा को यहाँ समापत कीजिए महराज महराज मेरे साथ यह न्या नहीं कर सकते पितामा युद्श्टर ने सुएम दुरापदी को दाफ पर लगाया था दुरापदी को दाफ पर लगाने से पहले उस समय आप सब लोगों ने युद्श्टर से क्यों नहीं कहा कि दुरापदी स्राज घरानी की लाज है और वो भरतवन्ज की लाज को दाफ पर ना लगाये यह सारे प्रशन अब किन रहे हैं जब दाफ मैं जी चुका हूं मेरे प्रशन का उत्तर है किसी के पास है किसी के पास मेरे प्रशन का उत्तर दुशासन जी भ्राताश्री ये द्वारपाल तो मूर्ख है स्वैम तुन जाओ और उस पांच पतियों वाली को बालों से पकड़ कर घसीर तो है आलाओ जो आज्या भ्राताश्री चल तुझे हमने जीत लिया है नारी की मर्यादा का आदर करना सीखो गांधारी पुत्र दुशासन उसकी कोक को अपमानित न करो चलती है या घसीत कर ले चलू चल मुझे इस दशा में वहाँ ना ले चलो दुशासन मैं कुलवद हूँ कुरवंक्ष की मर्यादा हूँ अरी आज तुए गासी किया तेरे कुछ भी ने यह चल यह तो सचो कि मैंने तुझ सान नहीं क्या अरी चलू मैं तो जेश माताशी को प्रणाम तक करने नहीं गई और तुम मुझे घसीत हुए भरी सभा क्योड ले चारे हो जो मुझे पहचानते हैं वो तो पहचान जाएंगे जो नहीं जानते हैं उन्हें क्या बताओगे क्या पाओगे कि मैं तुम्हारे पिदाश्री के अनुज मह पांडू की बुत्रवद हूँ और यदी बीच में जेश माताशी मिल गई और उन्हें तुमसे पूछा कि तुम क्या घसीते लिए जा रहे हो तुम क्या कहोगे उन्हें क्या सकोगे कि तुम कुरवंग्ष की मर्यादा को घसीत तुमें भारी समा क्यो ले जा रहे हो जा रह मैं उनका मान नहीं अपमान का गाउं दुशा से अपमान का गाउं आरे कर गया पाप की हर सीमा को नीच कुल मर्यादा खीचता कि भरी सभा के भी चलिए अश्री यह रही पांच पतियों वाली द्रौपदी क्या कहा था तुने अंधे का पुत्र अंधा दुशासन इस दासी को मेरी जंगा पर भिठा दो त्रियोदान इस अपमान के लिए मैंने तेरी जंगा न तोड़ी तो साथ जन्मों तक तेरा दास बना सिवकार करूगा शत्रियों की भाषा भूलने का प्रेत्न करो दास चिंत न करो मित्र कुछ भूलने और कुछ सीखने में कुछ समय तो लगता ही है यह सब के सब धीरे धीरे भूल जाएंगे कि यह शत्रिया है और धीरे धीरे यह दास बनकर जीना सीखी लेगे प्रिय भांजे देखना यह है कि उस भरी सभा में मुझे सूथ पुत्र कहकर अपमानित करने वाली यह अभी मानिनी द्रोपती अपने पुत्र को तास पुत्र कहना कितने दिनों में सीख पाती है अखे जुकाना इस समस्या का समाधा नहीं है पितमा मैं आपकी खुल्वधु द्रोपती एक वस्त में लिप्टी होए रितुस्तान के बिना इस भरी कुरुसभा में आपको प्रणाम करती हो और यह जानना चाहते हो कि आप मुझे आज क्या आशिर्वा देंगे आप तो जेष्ट कुरु है भावीर है सेष्ट विद्वान है बताएए कि आपने केवल कुरु सिंगहासर की रक्षा का वाचल लिया था क्या कुरु मर्यादा का कोई बाहत्वरे है आप जैसे महापु प्रुष्ट शूर्विल को पिश्टों से मुझे बाना शोबानी देता विदमा मेरियोर देखें देखें मेरियोर मैं कुरु मर्यादा के आगे लगा हुआ एक प्रशन चिन्न हूँ देखें मेरियोर देखें किया आपकी कुलवदू किस दर्जा में घीच कर यहाल आई गई है और मुझसे कही है कि भरत वंक्षियों की क्या यही परबबरा है कि मुझसे यह सुनकर मैं चुपो जाओंगी चुपो जाओंगी मैं मैं जिस वंक्ष की हूँ उस वंक्ष की परबबरा कुछ और है उस वंक्ष में लोग अपनी कुलवदू के मान सब्मान की रक्षा करने के लिए मर मिरते हैं पर तो हर परिवार की अपनी परबबरा होती है कि प्या मुझे बरत वंक्षों की परबबरा बताएं मेरी होड देगे पितमा जब मैंने पहली बार आपके चरन चुए थे तो आपने मुझे सौभाग्यवति होने का आशिरवाद दिया था अखने उस अशिर्वात के धश्या देखे इ आपके सामने इया धर्म होआ और आपने इसे सहिट कियो तो कह इस का याद नहीं है क्या आपने कपत अन्याय इस अधर्म को सुई कड़ किया क्या आप भी मेरे इस अप्मान की भागिदार नहीं है यह दी नहीं है तुढ़ाई अपने धरूश और छेठ दीजो उस जीवों को तुसे आपकी कुलवदु द्रोपदी को दासे कहने का अपरात किया है अपकी प्रिक्ष के चाहे में बैठे है पिता मा उठ जाए आपको तो शास्त्रों का ज्यान है पिता मा मुझे बताये जो वेक्तिसोयम अपने को जुए में हाट चुका है वो कौन होता है किसी और किस वातन तो था किसी और क्या आत्मसमान को दाप पर लगाने माला कितमान अपना करिया를 पैष किसा इस डेअलिता क्या है क्योंकि ये प्रशन का उत्तर मांग रहे हुआ है क्योंट्क तैने है प्रतुपलेटिसों ये प्रशन कि आपकी पुर्वज है जिससे अपके पुर्मज चक्रवरती महालाद भारत से अपना नाम मिला है पुट्री नहीं कर रहे हुआ उससा प्मान की बात कर रही हूं जो पिखल का रांसु बनके मेरे आखों से महरा है यदि पत्ती पती की संपत्ती होती है तो जब मेरे पती अपने को हारे उसके साथ मुझे भी हार गे तो फिर मेरे दाव पर कैसे लगी और यदि पत्नी पती की संपत्ती नहीं तो मेरे पती मेरी आख ग्याले बिना मुझे दाव पर कैसे लगा सकते हैं इस वंक्ष की मर्यादा इस विशाय में क्या कहती है और क्रिप्या मुझे पुच्छी से संपत्त ना किजिए यदि मैं भरत वंक्षी पुच्छी नहीं होती तो आपने मेरा ही अपनाग इस प्रकार चुपचाप का विरसाइन क्या होता मुझे कुलवदु कहिए क्योंकि मैं देखना चाहती हूं इस सम्भा में खड़े इस द्रापदी को कुलवदु कहती हुए आपके जीमलर खड़ाती है यह नहीं पांच आली के प्रश्णों का उत्तर दीजिए पितामा उत्तर दीजिए पितामा क्या उत्तर देंगे यह तो स्वाय में एक प्रश्ण है आपके प्रियारोज पांडु के पुत्तरवधु द्रापदी आपको प्रणाम करती है जेश्ट पिताश्री आप बड़े भाग्यवान है जो नीत्तर हिन जन में नहीं तो आज अपनी सभा में अपनी पुत्रवधु की दुर्धशा देखकर अवश्टे ही नेत्तर हिन हो गए होते मुझसे कुछ ना कहो पुत्री कुछ ना कहो नहीं युधिष्टिन ने मुझसे तुम्हें हारने की आक्या ली थी और नहीं दुर्योधन ने जीतने से पहले तुम्हें जीतने की अपना ये प्रश्ण लेकर युधिष्ठिर के पास जाओ इसने तुम्हें दाओं पर लगाकर भरत वंच की मर्यादा को भंग किया है जो आज्या जेष्ट पिता श्री परन्तों उनके पास अपना प्रश्ण ले जाने से पहले मैं अपने पिता के मेत्र कि द्रोनाचारिय को प्रणाम करना चाहते हूं जिनके लुए भी मेरे पास एक प्रश्ण है अपने काका शिवेदु द्वारा यही संदेश भेजा था ना कि दूपत्पुत्री होने के ना थे मैं आपकी पुत्री हूँ और पांडवा की बत्नी होने के ना थे आपकी पुत्रवदु तो आज इस सभा में पुत्री की नाते आपका चाहन स्पाश करो या पुत्रवदु की नाते आपने भी अपने होटो पर मौन का ताला लगा लिया कुल्गुरु कृपाचारियों काका श्री महत्मा विदुर की नीती इस विशय में क्या कहती है आप तो करवे सच बोलने के लिए प्रसिद्ध है आप तो चुपने रहिए जो बोलता है उसे बोलेने दो हांजे चो होना था सो तो हो ही गया प्रियी युधिश्टिर तो पद्रापदी को हारी चुके हैं। यह होते कोड़े मुझे हारने वाले। यह दीने अपने पत्नी को हारने का धिकर हो भी। तो भी मैं केवल इनकी पत्नी तो नहीं हूँ। मैं पांच पांड पुत्र की पत्नी हूँ। और मुझे पर केवल इनका दिकार नहीं है क्या नोने दाउपल लगाने से पहले तुमसे ये पूछा था कि ये तुम्हारी पत्नी को दाउपल लगा सकते है या नहीं क्या तुम लेनी आग गे दी थी सर्विस्रेश्क धनुदर कि मीन बेधन करके मेरे स्वाइमर जीतने वाले शूर्वे तुम बोलो क्यों तुमने मेरे स्वाइमर इसले जीता था कि जेश्ट कुंति पुत्त एक दिन मुझे दाउपल लगा दे है संसार में इन से पहली वी जुआरी हो चुके हैं पर किसे ने कभी अपने रखेल को भी दाप लगाय था और तुम लोग तुम लोग अपने बिहाता को दाप लग जाना देखते रहें गए दिक्कार है तुम रों की भीरता पर दिक्कार है आप पांचा-ली के प्रश्क का आप तो सोयम धर्ती पर धर्म का चिन हैं महादेव की सोगन यदि आप आप न रहे होते तो मैं पांचाली को दाव पर लगाने वाले हाथों को व्रिक्ष की भाती जैसे वो खार के फेंग देता आज जाके मेरी अभिलाशा पूरी हुई भांचे के पांडवों में फूट फड़ ही गई जैसे तीमक बड़े बड़े व्रिक्षों को चार जाती है जैसे रोग शरीर को खा जाता है भावी श्री के अपमान के ये रोग भी तीमक की भाती भरतवंच के व्रक्ष को नश्ट क रड़ देगा पितामा पिताशीरी टागाशीरी गुरुवर्ड द्रॉन गुलगुरु खरपाचारिये अंग राजकन भावी श्री के फ्रश्न का उत्तर दीजे क्योंकि आपका दियावा उत्तरी आगे चलकर हस्तिनापुर के भागया दुर भागया के द्वार खोलेगा और मेरे इस प्रश्न का भी उत्तर दीजे, क्या एक पत्नी को इसका अधिकार है, कि मैं अपनी पत्नी को जुए में हार जै, और यदि आज भी आप लोगों ने मेरे इस प्रश्न का उत्तर नहीं दिया, तो यह प्रश्न किसी भी जन्म में आप लोगों का पिछा नहीं छोड कि अधिकार की परिभाशा क्या है कि अधिकार की परिभाशा क्या है कि अधिकार की परिभाशा क्या है कि अधिकार की अधिकार की परिभाशा क्या है कि पांच तो तुम्हारी रक्षा नहीं कर पाए इसलिए आकर मेरे मित्र तुर्योधन की गोद में बैठ जाओ पांच पतियों वाली तो तुम पहले ही से हो तो छटे का हाथ पकड़ लेने में हनी क्या है एक दिन मैं तुमें इस अपमान का दंड अवश्यतूंगा करण अवश्यतूंगा है चुप मेरे मित्र से बात करने का साहस करता है मैं तेरी जीम करत लूँगा इसे बोलने दो मित्र नयाने अदास हुआ है धीरे धीरे सीख जाएगा जो स्तुरी पांच-पांच पुर्शों के साथ रहती हो वो पत्मी नहीं वेश्या होती और वेश्या का मान क्या और अपमान क्या यह यहां नगन भी लाई जाती तब भी आन्यों चितना होता बैठ जाओ मेरा मित्र बिलकुट ही कह रहा है एक वेश्या या दासी का मान क्या और अपमान क्या दुशासन मेरी इस दासी को नगन कर दो देखूं तो सही के जिस दासी को मैंने जीता है वो लंदी कैसी है दुशासन यदि तुने पांचाली के वस्त को हाथ भी लगाया तो क्षत्र ये गर्मा की सोगन तेरे हाथ तोड़ दूगा फिर अपनी पांच पत्यों वाली पत्नी से कहो कि अपने वस्त्र स्वाइम उतार दे और यदि उसने ऐसा नहीं किया तो फिर मुझे हाथ लगाना पड़ेगा जल उतार अपने अपस्त्र अरे उतार इतार जाती कहा है जल इदार आयदार जोड़ेगा घौटने कंजाए एगो बेन दो एद्वारेकाधिश मेरी लाजवाचा, मेरी लाजवाचा गंधारे, है कृष्ण खीज दुशासन, लगना करदें से हाँ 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 दुशासन, दुशासन, दुशासन... कि एक आएशी, कि एक एक लाँ एक एकनी, ही घे जुरिसुम! ही जुरिसुम! ईटो औिक जड़ा खाएक रूकर तकनों hybrid ऊचेज़ अदु़ 125 ऑज़ UP कर फो कि बाहदों है कर अज़ वह जड़ास कर एक दोली सो नहीं का जड़ांप है क Peng पयो को ईजढाईं तो जआए उजय जएर ऐए करिश Whatsim करिश से ए DEIN है, किरश Anda ए, सर ए. है किरश से घर किरेशी है? ए, किरो से ए, सर ए, ए, किर किरेशने की जटने किरे फ, समने की कि अएचुचचच someplace, कि मिचुच कि अएच You ही कुछ एक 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 कि दो कि दूwo कि दूल कि दो तैड लिए, कुल हिए, कुल लिए, कुल हिए, कुल हेलो क्योजिए हेलो क्योजिए जो जो कहने जा रहा हूं ना मुझसे पहले किसी ने ऐसा कहा है ना कोई मेरे पश्चात ऐसा कहेगा मैं पांडू पुत्र भीम ये घोशनर कता हूँ कि जब तक रंग भूलू में इस दुशासर की चाती चीन कर इसके लओने पीलूगा अपने पूरुजों को अपना मुझसे घोड़ा हे ताच्ष्री हे महराज हे गुरु द्रोण हे कुल गुरु करपाचाहरे जो नहीं देखना था वो तो देख चुके आप द्रोपदी के प्रिश्ण का उत्तर तो दीजिए एक घायल आत्मा इस राजगराने की घायल मरियादा आपके साब में एक प्रिश्ण लेकर आई है और इस समय इस भरी सबा में अपने हाथों से अपने मूझ को छुपाए प्रिश्ण का उत्तर तो दीजिए आप सभी धर्म के ज्यानी हैं और द्रोपदी के प्रिश्णूं का संबंध धर्म ही से तो है धर्म के प्रिश्णूं का उत्तर जानते हुए भी चुप रहना हादा जूट बोलने के बराबर है और ठीक उत्तर न देना तो पूरा जूट है ही यही तो बताईए क्या आप लोग अपने सिर आधे जूट का आड़ोप लेंगे या पूरे जूट का क्यूंकि पूरा सच बोलने का सास आज हम ऐसे किसी को भी नहीं है फिर भी हम चुप तो नहीं रह सकते हमें द्रॉपदी से इतना तो कहना ही पड़ेगा क्या भी लखती हुई द्रॉपदी उट अपने आसू और अपने अपमान को समेच कर किसी और सबा में जा क्योंकि यह सबा यह सबा तो मृत्तक लोगों की सबा है मृत्तक लोगों की सबा है है हुँँँँँँदी महाराद रित्राष्ट आपकी सभा में एक नारी का पान हुआ है जिस नारी के शरी को कभी पवन्य न चुआ हो कभी सूर्य के प्रकाश न देखा हो उसकी स्वयम अपनी घर में पिता महां जीष्ट पिताश्री अजारया द्रोन कुलगुरु की पाजारय के होते हुए में करने का प्रहत्न किया गया है कुरु जीवन प्रणाली में यह कोट कहां से आ गया कि वह चुप चाह बैठे अपनी कुल वदू के चीर हरुन का यह बयानक दृश्या देखते रहे गए आप सब सुने इस निलज और कायरों से बढ़ी हुए सभा में मैं द्रोपदी पंचाल नरेश की पुत्त्री इंद्रपस नरेश की पत्नी और हस्तिनापु नरेश की पुत्रवदू आप सब को शाब देती है कि नहीं नहीं पुत्री गोंज उठी आकाश में नारी की आवाज सन्नाटा साच्छा गया बीच सभा में आ जो भी नारी जाती का करता यूं अपमान उसका नाश अवश ही कर देता भगवान सीख हम बीते युगों से नए युग का करे स्वागत करे स्वागत करे स्वागत करे स्वागत करे स्वागत करे स्वागत